नमस्कार, वेलकम टू एक सार्वीश्पन इंडिया एक्टूब चैनल देश का शुरक्षा के लिए जो लोग अपने लाइफ सक्रिफाइस करते हैं वोही लोगों को पेंशन नहीं दिया जाता है एक बहुत बड़ा ग्रिवेंस है जो की बहुत रिटायर्ट जवान, जेसियोज, आफिसर्स, पेरा मिलिटरी फूर्सेज का जवान सभी लोगों ने अबाज उठाया है पर क्या आप जानते हैं इसका भी कोई रेमेडी निकल चुका है और अगर आप भी ऐसी सफर कर रहे हैं याने कि आप सर्विस का दरन आपका लोग मेडिकल केटेगरी हो गया आप लेमसी होने पर आपको सर्विस से आउट किया गया याने कि आपको मेडिकल इन्वैलिट बोड आउट किया गया या फिर आप अपने service tenure पुरा करके LMC में ही आप low medical category का साथ आप retire हुए है पर आपको medical pension नहीं मिल रहा है याले कि आपको disability pension नहीं मिल रहा है इसका दो करन हो सकता है या तो आपको ये कहा गया कि आपका जो disability है वो not attributable, not aggravated याने कि फूच का service का बज़े से या फूच का service का दरंट आपका ये medical disability नहीं हुआ है ये reason दिखा करके आपका disability claim reject किया गया और आपको कोई किसी प्रकार का disability pension नहीं मिल रहा है या तो आपको ऐसे हो सकता है कि आपका percentage of disability below 20% है ये दिखा करके आपका disability pension reject किया गया है पर दोस्तों जान लीजिए ये दोनों ही category में अगर आप आते हैं किसी भी category में आते हैं तो आपको disability pension मिलेगा और ज़रूर मिलेगा अब इस वीडियो में देखेंगे कि क्या rule provision है Supreme Court का जो latest order है उसमें क्या judgment आया हुआ है जोस्तों आप screen पर देख सकते हैं 2013 का ये Supreme Court का judgment है जो की disability pension को लेकर इसमें जैसे कि आप देख सकते हैं कि Indian Army से जो retired NCO है इन्होंने appeal किया था इनका appeal ये था कि service का दरान जब कोई जबान JCOs या officers low medical category हो जाते हैं तो ये disability भोच का service का दरान हुआ है ये तो accept करना ही पड़ेगा क्योंकि जब किसी भी rank में एक फोजी जबान JCOs या officer join करते हैं इन्हें नाम forces में या paramilitary forces में तो 100% medically fit certificate मिलने का बाद ही उन्हें join करबाया जाता है और वो medical connect करते हैं खुद recruiting organization या अगर एरफोर्स है तो एरफोर्स है तो एरफोर्स खुदी वो medical connect करते हैं नेवी है तो नेवल का ही डक्टर connect करते हैं और आर्मी है तो आर्मी का या फिर paramilitary forces है तो उनका खुद का जो medical authorities है वो ही certify करते हैं कि ये candidate fit for joining service fit for military या paramilitary service उसके बाद अगर आपका medical category down किया जाता है यानि कि आप किसी बेमारी से सफर कर रहे हैं तो इसका कारण cable और cable मतरो military service ही होना चाहिए आप चाहिए किसी भी rank से return होए हैं और LMC में return होए हैं तो आपका जरूर release medical board यानि कि RMB हुआ होगा और RMB में कह होता है release medical board का जो expert doctors है उनका opinion एक बहुत बड़ा factor होता है disability pension award के लिए यह ने कि उनको अगर लगता है कि आपका जो low medical category है यह not attributable, not aggravated है तो वो ऐसे ही certify करते हैं क्योंकि उन्हें ऐसे ही instruction दिया गया पर अब supreme court ने जैसे कि आप देख सकते हैं screen पे यह जो rule provision है इस provision को दिखाते हुए उन्होंने accept किया कि कोई भी medical disability during service वो या तो aggravated होगा या फिर attributable होगा या फिर दोनों ही हो सकता है not aggravated not attributable तो होई ही नहीं सकता है क्योंकि एक medical expert board ने certify किया इसलिए PCDA उसको challenge भी नहीं कर सकता है पर अब यह तो मनना हैं पड़ेगा क्योंकि भारत का जो शर्वच्च नयालाय है Supreme Court of India ने order दे लिया है कि इस तरह का जो case है यह case attributable to military service या aggravated by military service काउंट करना है क्योंकि यह after joining the service low medical category में place होए है तो इनका medical disability को एने एने नहीं बोल सकते है इसमें एक और appeal था जो की broad bending of disability को लेकर देखिए अभी तक का जो rule है अगर आप medical invalid out होते है तो आपका जो disability है वो broad bending होगा याने कि अगर आप medical invalid होते है तो 50% से नीचे वाला जो disability है वो 50% मना जाएगा 50 से 75% जो है वो 75% मना जाएगा और above 75 का जो है वो 100% disability मना जाएगा याने कि rounding off या फिर broad bending कह सकते हैं इसको तो ये सुवीरा किभल मतर invalid के समें ही applicable है पर सुप्रीम कोर्ट में appeal करने के बाल इन सज्जियों को ये जो retired जवान है इनको सुप्रीम कोर्ट ने ये benefit दे दिया है कि आप अपना terms of engagement पूरा करके भी retire कर रहे है लो medical category में तो भी आपका जो disability है वो broad bending होगा याने कि rounding off होगा तो दोस्तों अब rounding off का भी जो problem था जो doubt था वो clear हो गया चाए आपका reason of discharge, reason of living service कुछ भी हो आपका broad bending होगा दूसरा आपका disability किसी भी हाल में not attributable, not aggravated नहीं हो सकता है और किवल ये ही नहीं है इनके बाद जो भी AFT को approach किया जिनका similar case था याने कि disability due to NANA जिनको medical disability pension नहीं मिल रहा था, उन सभी को AFT से benefit दिया गया और उन सब को disability pension मिल भी रहा है, इस सारे details आप कर सकते हैं एक service man के लिए बहुत ही informatic website है, जिसका web address आप स्क्रीन पर देख सकते है www.esminfoclub.com यहाँ पर आप visit करके एक service man का related सारे orders, instructions और जो भी updated orders है, जो भी updated news regarding service man welfare का है, सभी आप इसमें देख सकते हैं और यही पर आपको यह एक report है, जहाँ पर आपको Supreme Court का यह order भी मिल जाएगा, उसका link मिल जाएगा और बहुत सरे जो cases है, जिन लोगों को बाद में, एक टीम में approach करने के बाद, disability pension मिल रहा है, वो भी link आपको वहाँ पर मिल जाएगा तो दोस्तों इसी तरह का important जानकरी के लिए हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करते रहे और like share करना तो जरूर भी मिल जाएगा इसी वोट के असाद नमस्कार फिर मिलेंगे अगले वीडियो में जहिंद जैवरत